अगर आपके पास भी वीव एंड राइड स्मार्टफोन है फ्रेंड और वो वीव एंड राइड स्मार्टफोन आपसे इस पड़कार पासवर्ट पैटन लॉक हो चुका है पिन लॉक हो चुका है आप अपना पासवर्ट पैटन पिन को भूल चुक हो तो फ्रेंड ऐसे में आप लोग सर्विस सेंटर जाओगे, पैसा दोगे, समय दोगे, आपका फोन अनलोक हो जागा, लेकिन आपके फोन में जो भी फैमिली फोटो, फैमिली ओडियो, वीडियो, फेस्वूप, टूटर, बाटसब, इंस्टाग्राम, एप्लिकेशन, एप है, वो सब डिलेट हो जा में हम आपको घर बैठे, वो एक टिप मैथेड बताएंगे, जिस मैथेड से आप भी वो फोन का लॉक इजली तरीके से तोड़ सकते हो, तो आए फ्रेंड में वीना टाइम लिये हैं, इस इंट्रेक्श्टेट वीडियो को श्टार्ट करता हूँ, वस आप लोग को वीडि आने से पहले फ्रेंड आप लोग अपना पासबर्ट पैटर्ण पिन को ट्राइ कर चुके होगे, आप यहां पे एक ओप्सन आपको दिखेगा, अपने फोन में इमर्जेंसी कॉल का या इमर्जेंसी सो स का, दोनों ओप्सन एक ही होता है, तो अगर आपके फोन में इमर्ज हुआ है यहाँ पर सबसे पहले इस code को एक बार आप अपने phone में dial it करना और three time call कर लेना है एक बार में सही-सही dial करना friend बिना कोई mistake के और three time call कर लो only three time जब इस code को आप three time call करोगे तो यह code आपके phone में active होगा उसके बाद working करेगा और आपका इस कोड का नाम था फ्रेंड, Frp Code अब इस कोड को हम एकक करके एरेज करेंगे और आपको भी एकक करके ही एरेज करना है अब आपको हम फ्रेंड विना टाइम लिये ही ये कोड भी दे देते हैं परस्ट कोड फ्र्प कोड था फ्रेंड जिस कोड के मदद से हम आपका फ्र्प लॉक रिमूफ करें उसके बाद यह सेकंड कोड है ओफ-लाइन मूद एक्टिवेशन कोड जिस कोड को अगर आप फाइव टाइम कॉल करते हो और वह कोड आपके फोन में एक्टिव होता है तो के नहीं देता है बस फाइब टैम पाँच वाड आफ लाइन मूड एक्टिवेशन कोड वन तू थिरी फोड एंड देन फाइब इस कोड को डैरेक्टी रेच कर लेना और यह एक आखरी कोड है फ्रेंड जिसके बीच में आपको ट्रिपल नाइन अस्टार हैज बीच में आप कोड को कॉल करना है फ्रेंड 11 बार तो यह कोड आपके फोन में एक्टिव होगा वर्किंग करेगा और आपके फोन में जो भी पासवर्ट पैटरन पीन है स्किन लोग है फिंगर प्रिंट लोग है सब रिमूव होगा अउनली 11 टाइम वन तू थीरी फोर फाइव सिक्स ना यहां पर होम बटन है होम बटन पर किलिक कर लेना स्वीप अप कर लेना फ्रेंड आप देखोगे कि आपका भी वीव इंडॉएड स्मार्टफून ठीक इसी परकार अनलोक होगा और वही विदाउट डाटा लॉस होगा इस फोन का एक भी डाटा डिलेट नहीं हुआ फ प्रेंड अब तक के लिए बैवाई थैंक्स फूर वाचिक